Hello friends, welcome to Sapna simple and easy cooking. आज हम चिकन Wings और ड्रम स्टिक्स के Lollipop बनाना सीखेंगे। Lollipop का शेप देने के लिए इनकी किस तरह से कटिंग की जाती है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक Chicken Drumstick और एक Wing ली है। इन्हें Lollipop का शेप देने के बाद आपको पता भी नहीं चलेगा कि इनमें से कौन से ड्रम स्टिक्स है या कौन से Wings है। सबसे पहले हम Wing को Lollipop का शेप देंगे। यहाँ पे मैंने एक Wing ली है। इनके दोनों कॉर्नर को देख के आपको पता चलेगा कि इनमें दो बोन है, एक पतला बोन है और एक मोटा बोन है। अब इनमें से पतला बोन निकाल देंगे। इस पतले बोन को निकालने के लिए इसके बीच में एक धारदार चाकू से चीरा लगाएंगे। अब Wings के दूसरे साइड से भी इसी तरह से चीरा लगाएंगे, जिससे पतले बोन को स्किन से सेपरेट करने में आसानी होगी। आप देख सकते हैं पतला बोन स्किन से सेपरेट हो चुका है। अब एक पतले धारदार चाकू से बोन को दूसरे बोन से अलग करेंगे। अब इसे एक साइड से पकड़कर मीट को उल्टी दिशा में सरकाते जाएंगे। इसी तरह से हम बोन निकलने तक मीट को उल्टी दिशा में सरकाते रहेंगे। आप देख सकते हैं हमने पतले बोन को निकाल लिया है। पतले बोन को निकालने के बाद अब बचे हुए बोन को भी एक साइड से पकड़कर चाकू से मीट को दूसरी तरफ सरकाते जाएंगे। ध्यान रहे हम एक बोन के साइड से दूसरे बोन के साइड तक ही मीट को लेके आएंगे, लेकिन पूरी तरह से हमें मीट को बोन से अलग नहीं करना है। आप देख सकते हैं हमने बोन के एक साइड से दूसरे साइड तक चिकन के मीट को सरका दिया है। अब मीट को बोन की उल्टी साइड से दबाकर Lollipop का शेप देंगे। चिकन Wing को हमने Lollipop का शेप दे दिया है। अब ड्रम स्टिक को भी Lollipop का शेप देंगे। Chicken Drumstick में एक ही बोन होता है, इसलिए इसके नीचे की साइड में चाकू से चीरा लगाएंगे। बोन से स्किन छूट जाए इस तरह से हमें इसे चीरा लगाना है। अब नीचे की साइड से बोन को जो एक्स्ट्रा स्किन चिपकी हुई है उसे भी चाकू से अलग कर देंगे। बोन के एक साइड से मीट और स्किन को अलग करने के बाद बोन के दूसरे साइड की तरफ मीट को चाकू से सरकाते जाएंगे। अब बोन के निचले साइड में लगी हुई एक्स्ट्रा स्किन भी निकाल लेंगे। अब हमने जो बोन के मीट को एक साइड में किया है उसे ऊपर की तरह इस तरह से पलट देंगे। अब हाथों से इसे गोलाकार दबाकर Lollipop का शेप देंगे।
अगर आप पहली बार Wings और ड्रमस्टिक के Lollipop बना रहे हैं तो आपको ये काम बहुत मेहनत का लगेगा, लेकिन एक बार सीख जाएंगे तो आपको यही काम बहुत ही आसान लगेगा। आप भी हमने बताए हुए इंस्ट्रक्शंस फॉलो करके Wings और ड्रमस्टिक के लॉलीपॉप्स बनाकर देखिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको सही में वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.